दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको RAEGR कंपनी के दो प्रोडक्ट्स के बारे में बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो ये जो प्रोडक्ट है ये एक पोर्टेबल चार्जर है और ख़ास करके अगर आप एप्पल devices का उपयोग करते हैं, खास करके apple watch, तो ये जो डिवाइस है काफ़ी काम में आ सकता है। और इसके अलावा एक और डिवाइस है मेरे पास जो कि थ्री इन वन है। ये uv sanitizer है, aroma diffuser है और वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है। दोस्तों, आज की तारीख में इस lockdown के सिचुएशन में जब कभी हम घर के बाहर जाते हैं तो जब हम घर पर वापस आते हैं तो हमारे पास जो स्मार्टफोन होता है, जो वॉलेट होता है, जो कीज़ होता है, उनको हम स्टेरलाइज करते हैं और ख़ास करके ये जो हैंड sanitizer जो है इसका बेसिकली उपयोग करते हैं। और जो मोबाइल phones है, काफ़ी लोग जो हैंड sanitizer है, जो लिक्विड है बेसिकली, उसका उपयोग करके मोबाइल को sanitize करते हैं, जो कि मुझे लगता है कि अच्छा ऑप्शन नहीं है। आपको बहुत ही केयरफुली करना पड़ेगा और ऐसे सिचुएशंस के लिए ये जो uv sterilization devices है ये काफ़ी काम में आता है। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों devices की अनबॉक्सिंग करके बताने वाला हूँ, इसलिए देखते रहिए। तो ये जो दोनों प्रोडक्ट्स हैं ये RAEGR कंपनी के हैं। ये जो डिवाइस है इसका प्राइसिंग है 1499 रुपीज़ और ये जो डिवाइस है इसका प्राइसिंग है 3975 रुपीज़। चलिए मैं सबसे पहले ये जो डिवाइस है इसकी अनबॉक्सिंग करके आपको बताता हूँ। ये भी RAEGR कंपनी का प्रोडक्ट है, आँख वन फाइव डबल ज़ीरो इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग है। ये टेन what के सर्टिफाइड Qi wireless charging के साथ में आता है, मतलब कि वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है। और इसमें UVC LED light है जो कि आठ मिनट में जो भी चीज़ें आप इस बॉक्स के अंदर डालेंगे उसे एक तरह से उसे डिसइनफेक्ट करने वाला है। और ऑफ कोर्स ये aroma diffuser के साथ में भी आता है। तो चलिए मैं आपको इसकी सबसे पहले तो अनबॉक्सिंग करके बता देता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और ये जो प्रोडक्ट है इसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। वैसे ये जो प्रोडक्ट है इसका जो साइज़ है काफ़ी बड़ा है, ऐसे लग रहा है जैसे कि ये एक टिफ़िन बॉक्स है उस साइज़ का है। तो बॉक्स में सिर्फ ये डिब्बा है और इसे मैं खोलता हूँ और इसके अंदर ये देखिए यहाँ पर यूज़र मैनुअल दिया हुआ है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। साथ में ये USB type C to USB type C data cable दिया हुआ है और एक और केबल दिया हुआ है USB to USB type C cable. और ये जो बॉक्स है इस प्रकार का है। इस बॉक्स में ये ड्रॉपर दिया हुआ है जिसमें आप जो सेंट है वो डाल सकते हैं। और ये जो भाग आप देख रहे हैं यहाँ पर ये जो ड्रॉपर है इससे जो सेंट है इसमें दो या तीन ड्रॉप डाल सकते हैं। ये बेसिकली aroma diffuser है। ये जो aroma diffuser है सेंट को हवा में डिस्पर्स करता है। और अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें, यहाँ पर है UVC light और एक लाइट यहाँ पर है uvc, तो दो लाइट्स हैं। और ये जो कंपार्टमेंट है ये काफ़ी बड़ा है, इसमें आप बड़े-बड़े phones रख सकते हैं स्टेरलाइज होने के लिए। इनफैक्ट इसमें आप वॉलेट भी रख सकते हैं, वॉचेस, वॉलेट। और आपको इस प्रकार से बंद करना है। और ये जो भाग है ये बेसिकली है Qi wireless charger. ये सर्टिफाइड टेन what का wireless charger है। और जो wireless charger है ये टेन what, seven point five watt, five watt और टू पॉइंट फाइव what सपोर्ट करता है। तो इसका उपयोग करके अगर आपके पास गैलेक्सी बड्स है या फिर एप्पल एयरपॉड्स है तो उसे भी आप वायरलेसली चार्ज कर पाएंगे। इसे ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर एक पोर्ट दिया हुआ है, यूएसबी टाइप सी पोर्ट, और इसे आपको पावर सोर्स के साथ में कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले इसे मैं कनेक्ट करता हूँ। तो ये लीजिए, मैंने इसे कनेक्ट कर लिया है पावर सोर्स के साथ में। और सबसे पहले तो जो चार्जिंग कैपेबिलिटीज़ है, वायरलेस चार्जिंग कैपेबिलिटीज़, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इस प्रकार से आपको इसे रखना है और ये देखिए ऑटोमेटिकली इसने चार्जिंग करना शुरू कर दिया है। ये फ़ोन iPhone 11 Pro है, इसे मैं यहाँ पर रख देता हूँ। और यहाँ पर देखिए एलईडी लाइट है जो अब ऑफ हो गई है। ये है एप्पल एयरपॉड्स, इसे भी मैं यहाँ पर रखता हूँ ताकि ये भी चार्ज हो जाए। ये देखिए अब ये चार्ज हो रहा है, वायरलेसली चार्ज हो रहा है। और यहाँ पर भी एक लाइट है वो ऑन हो गई है, मतलब कि ये जो प्रोडक्ट है जो भी आपने इस पर रखा हुआ है ये वायरलेसली चार्ज हो रहा है। तो अगर आपको कोई प्रोडक्ट को डिसइनफेक्ट करना है तो आप वो जो प्रोडक्ट है इसमें डाल सकते हैं। इस ढक्कन को बंद कीजिए और यहाँ पर जो बटन है इसे आपको एक बार प्रेस करना है। यहाँ पर ब्लू लाइट आपको दिखेगा। वैसे आठ मिनट तक आपको वेट करना है, उसके बाद में यहाँ पर आपको एक इंडिकेटर दिख जाएगा, वो मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा। लेकिन अगर इन केस आपने इसे खोल दिया बीच में तो ये देखिए जो लाइट्स है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाते हैं। अब इसमें UVC light का उपयोग किया गया है जो कि 99.99% बैक्टीरियाज को मार देते हैं। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से जो डिवाइस है इसे एक तरह से डिसइनफेक्ट करने वाला है। खास करके काफ़ी काम में आता है जब आप घर के बाहर जाते हैं। आपका जो मास्क है वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, या फिर जो मोबाइल फ़ोन है उसे आप यहाँ पर डाल सकते हैं। कार की कीज़ है और ये सारी चीज़ें आप इसमें डाल सकते हैं और उसे डिसइनफेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे आठ मिनट के लिए रख देता हूँ। ये बटन मैं प्रेस करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर ब्लू लाइट है, ये देखिए ब्लू लाइट। और अब मैं थोड़ी देर इसे रहने देता हूँ। वैसे जब तक जो प्रोडक्ट मैंने इसके अंदर डाला हुआ है उसका डिसइंफेक्शन हो रहा है, अगर आप चाहें तो आपका जो स्मार्टफोन है उसे इसके ऊपर इस प्रकार से रख सकते हैं ताकि ये भी चार्ज होता रहे। आठ मिनट के बाद ये जो लाइट है ये देखिए ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। उसके बाद में आप इस ढक्कन को खोल सकते हैं और जो प्रोडक्ट है इसे निकाल सकते हैं। और चलिए अब ये जो डिवाइस है इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो चलिए मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। अगर आपके पास Apple watch है तो ये जो प्रोडक्ट है खास करके काफ़ी काम में आ सकता है। वैसे अगर आपके पास कोई दूसरा अन्य वॉच है जो वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है तो इसका आप उसके लिए भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन ये खास एप्पल devices के लिए बनाया हुआ है। तो बेसिकली यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग दिया हुआ है। आपको तो पता ही है कि जो एप्पल के जो स्मार्ट वॉचेस हैं ये वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करते हैं। और एप्पल का जो वॉच है इसके साथ में एक स्पेशल wireless charger आता है। जो Apple watch का चार्जर है वो इस प्रकार का होता है, wireless charger. तो बेसिकली वही चीज़ यहाँ पर दिया हुआ है और इसके साथ में ये केबल दिया हुआ है। इस केबल को आप इस प्रकार से निकाल सकते हैं और देख सकते हैं कि यहाँ पर लाइटनिंग दिया हुआ है, मतलब कि ये जो यूएसबी पॉइंट है इसे आप जो स्मार्टफोन का अडेप्टर है उसमें डाल सकते हैं, या फिर आपका जो लैपटॉप है या फिर डेस्कटॉप है उसमें डाल सकते हैं, उस पोर्ट में डाल सकते हैं। और यहाँ पर Apple watch रख सकते हैं और साथ में एप्पल स्मार्टफोन या अन्य devices को भी चार्ज कर पाएंगे इस लाइटनिंग के ज़रिए। तो ये लीजिए जो devices है मैंने कनेक्ट कर लिया है और ये जो भाग है ये मैग्नेटिक है। यहाँ पर मैं जो एप्पल डिवाइस है इसे मैं यहाँ पर कनेक्ट कर सकता हूँ। मैग्नेटिक है, ये देखिए इस प्रकार से चिपक जाएगा और ये चार्ज होना शुरू हो गया है। और यहाँ पर आप देखें नीचे की तरफ तो यहाँ पर एक एलईडी लाइट भी है जो कि लाइट अप हो गया है। और ये जो लाइटनिंग केबल है इसका उपयोग करके मैं अन्य एप्पल devices को चार्ज कर पाऊंगा। तो ये जो डिवाइस है खास करके काफ़ी काम में आता है जब आपको apple watch और साथ में जो स्मार्टफोन है इन दोनों को साथ में चार्ज करना है। और अच्छी बात यह है कि अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो आपको सिर्फ ये एक डिवाइस को ही लेके जाना है। वैसे जो यूएसबी कनेक्टर है इसे आप इस प्रकार से अंदर डाल सकते हैं। इस प्रोडक्ट का प्राइसिंग है 1499 रुपीज़। आज की तारीख में ये जो uvc स्टेरिलाइजेशन जो सिस्टम है ये बहुत ही काम में आता है। ये 99.99% जो बैक्टीरियाज है उसे मार देता है और जो भी प्रोडक्ट्स आप इसमें डालते हैं उसे एक तरह से काफ़ी हद तक डिसइनफेक्ट कर लेता है। और ये मुझे लगता है कि बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है इंस्टेड ऑफ जो हम liquid sanitizer का उपयोग करते हैं। और बेहतर होगा कि ये जो liquid sanitizer है इससे आप अपना जो स्मार्टफोन है इसे साफ़ मत कीजिए। अगर आप कर रहे हैं तो बहुत ही ध्यान से कीजिए ताकि जो पोर्ट्स है उसमें जो sanitizer है, liquid sanitizer, वो नहीं जाना चाहिए। वैसे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो uvc लाइट्स होते हैं, आपका जो स्किन है उसे ज़्यादा इन लाइट्स को एक्सपोज नहीं करना चाहिए। वैसे जो प्रोडक्ट है ये काफ़ी सेफ़ है और अगर आपने जो डिसइंफेक्शन का जो प्रोसेस है उसे शुरू किया हुआ है और ये जो ढक्कन है इसे खोलते हैं तो जो लाइट्स हैं ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाते हैं। तो एक तरह से कम्प्लीटली सेफ़ है। क्योंकि इसमें Qi wireless system भी है, बेहतर होगा कि आप जो क्रेडिट कार्ड्स हैं या फिर जो डेबिट कार्ड्स हैं उन्हें इसमें मत डालिए। जो मैग्नेटिक स्ट्रिप है वो शायद फेल हो सकता है। तो दोस्तों अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आपको इन दोनों में से कौन सा प्रोडक्ट सबसे बेस्ट लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।